हेलो दोस्तों, welcome to my new video. दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे डेंगू बुखार के बारे में कि डेंगू बुखार के लक्षण क्या-क्या होते हैं, साथ ही साथ उसके कारण क्या-क्या होते हैं, इसके बारे में भी हम बात करेंगे और निदान क्या-क्या हो सकते हैं, उसके कौन-कौन से टेस्ट होते हैं, इसके बारे में भी बात करेंगे। और वीडियो के लास्ट में हम बात करेंगे कि डेंगू के घरेलू उपचार क्या-क्या हो सकते हैं, हम घर पर ही कैसे डेंगू को मैनेज कर सकते हैं या फिर घर पर ही कैसे उसको ट्रीट कर सकते हैं, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। और साथ ही साथ हम देखेंगे कि डेंगू को हम कैसे रोक सकते हैं, इसके बारे में भी हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करें कि डेंगू किन सी वजह से होता है, कि डेंगू के होने के पीछे कौन सी वजह होती है, तो सबसे पहले हम बात करें तो डेंगू होने के पीछे सबसे बड़ा जो रोल प्ले करता है वो होता है एडिस इजिप्ती मच्छर। यह मच्छर क्या करता है कि जब भी यह मच्छर किसी भी dengue fever वाले पर्सन को काटता है और उसके काटने के बाद अगर हमें हेल्दी पर्सन को ये जो मच्छर होता है वो अगर काटता है तो इसकी वजह से हमें डेंगू हो, हो जाता है। तो यहाँ पर सबसे बड़ा जो डेंगू होने के पीछे जो कारण होता है वो होता है एडिस इजिप्ती मच्छर, क्योंकि एडिस इजिप्ती मच्छर की वजह से ही हमें डेंगू होता है। अगर ये जो मच्छर नहीं होता तो अब हमें डेंगू होने का खतरा बहुत ही कम हो जाता है। तो एक बार ये जो मच्छर होता है अगर ये हमें एक बार काट लेता है तो उसके सात से आठ दिनों के अंदर हमें डेंगू के सामान्य लक्षण देखने को मिलना शुरू हो जाता है। तो उस एक दिन मच्छर के काटने के बाद सात से आठ दिनों के बाद हमें डेंगू के सामान्य लक्षण देखने को मिलता है और इसके सात से आठ दिनों के बाद हमें सीवियर डेंगू भी देखने को मिल सकता है। तो हमने आगे बात करी कि एडिस इजिप्ती हमें एक बार अगर काट लेता है तो उसके सात से आठ दिनों के अंदर हमें सामान्य लक्षण देखने को मिलते हैं। तो ये जो सामान्य लक्षण होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं इसके बारे में हम बात करते हैं। तो सबसे पहले आपको सबसे पहले यहाँ पर आपको फीवर आएगा और फीवर के साथ साथ आपको क्या-क्या होगा, मांसपेशियों, हड्डियों और जोड़ों में सबसे ज़्यादा दर्द यहाँ पर देखने को मिलेगा और फीवर के साथ साथ आपकी आंखों के पीछे दर्द भी देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ आपकी मांसपेशियों में सूजन आएगी और आपकी त्वचा पर लाल चकत्ते देखने को मिलेंगे। तो अगर आपको फीवर के साथ साथ ऐसे सिम्टम्स आपको शरीर में देखने को मिलते हैं तो आपको डेंगू का टेस्ट ज़रूर से ज़रूर करवाना चाहिए। उसके साथ साथ जो कॉमन सिम्टम्स होते हैं जो सभी बीमारियों में देखने को मिलते हैं और सभी फीवर में देखने को मिलते हैं वो होता है कि आपको उल्टी हो सकती है, आपका जो जी मचलाना हो सकता है, आपका जी मचलाता है, इसके साथ साथ आपको सिर दर्द भी देखने को मिलते हैं। तो अगर आपको फीवर के साथ साथ अगर ऐसे सिम्टम्स आपको देखने को मिलते हैं तो आपको डेंगू का जो टेस्ट होता है वो ज़रूर से ज़रूर करवाना चाहिए और उसकी ट्रीटमेंट लेनी चाहिए। तो अगर आपको ये जो सामान्य लक्षण वाले डेंगू को आप ट्रीटमेंट नहीं लेते हैं, उसका प्रॉपर तरीके से इलाज नहीं करते हैं तो इसकी वजह से आपके अंदर डेंगू के गंभीर लक्षण भी देखने को मिलते हैं और ये जो गंभीर लक्षण वाला जो डेंगू होता है इसकी वजह से आपकी मौत भी हो सकती है। तो अब हम बात करते हैं कि डेंगू के गंभीर लक्षण क्या-क्या होते हैं, इसके बारे में हम बात करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर होता क्या है कि अगर हम डेंगू को प्रॉपर तरीके से इलाज नहीं करते हैं तो इसकी वजह से हमारे शरीर के अंदर platelet की बहुत ही ज़्यादा कमी हो जाती है। तो एक बार हमारे शरीर के अंदर अगर प्लेटलेट बहुत ही कम हो जाता है तो इसकी वजह से हमें कई सारे लक्षण देखने को मिलते हैं, जैसे कि हमें खून की या फिर उल्टी, खून की उल्टी आ सकती है। जब भी हम उल्टी करते हैं तो इसके अंदर खून देखने को मिलता है और जब भी हम मल करने जाते हैं तो मल में भी हमें खून देखने को मिलते हैं। इसके साथ साथ शरीर में कई जगहों पर सूजन देखने को मिलते हैं, आपको थकावट या फिर बेचैनी, चिड़चिड़ापन देखने को मिलता है। या फिर ऐसा क्यों होता है? क्योंकि आपको यहाँ पर शरीर के अंदर खून की कमी पड़ती है। इसके साथ साथ आपको जब भी आप उल्टी करेंगे तो इसके साथ साथ आपको खून बहेगा और आपकी आंखें जो होती है वो भी लाल देखने को मिलेगी। साथ ही साथ आपके मसूड़े और नाक में से खून देखने को मिलेगा या फिर आपको यहाँ पर मसूड़ों में ब्लीडिंग देखने को मिलेगी। साथ ही साथ आपको पेट दर्द होता है। तो अगर इस तरीके से आपको जो सिम्टम्स या फिर लक्षण देखने को मिलते हैं तो आपको गंभीर तरह के डेंगू के ये सब जो लक्षण होते हैं वो गंभीर डेंगू के लक्षण होते हैं और इस लक्षण की वजह से आपको डेथ भी हो सकती है या फिर मौत भी हो सकती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि यहाँ पर platelet काउंट सबसे ज़्यादा गिर चुके होते हैं और इसकी वजह से यहाँ पर हमारे शरीर के अंदर कई जगह से खून बहने लगता है और इसकी वजह से हमारी डेथ भी हो सकती है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि डेंगू जो होता है वो कितना घातक होता है। तो यहाँ पर हम बात करते हैं कि जो 20 लोग होते हैं, अगर 20 लोगों में डेंगू होता है तो इसमें से एक व्यक्ति को गंभीर रूप के लक्षण देखने को मिलता है और उस गंभीर लक्षण वाले जो दर्दी होता है, जो मरीज होता है, उसके अंदर जो डेथ होने के चांस भी बहुत ही ज़्यादा होता है। इसके साथ साथ अगर हमें डेंगू हो जाता है तो इसके साथ साथ हमें रक्तस्राव यानी कि ब्लीडिंग शुरू हो जाती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हमने आगे बात करी थी कि हमारे शरीर के अंदर platelet बहुत ही कम हो जाता है तो इसकी वजह से हमारे शरीर से अंदर से खून बहना शुरू हो जाता है। तो अगर इसके बाद हम बात करते हैं कि अगर हमें पहले डेंगू हो चुका है तो हमें दूसरी बार डेंगू होने के चांस भी बहुत ही ज़्यादा हो जाता है और ये जो दूसरी बार जो हमें डेंगू होगा वो उसमें हमें गंभीर लक्षण देखना हमें चांस बहुत ही बढ़ जाता है। तो उस अगर हमें दूसरी बार डेंगू होता है तो हमें तुरंत हॉस्पिटल को संपर्क करना चाहिए या फिर तुरंत डॉक्टर को दिखाना चाहिए, क्योंकि आपको गंभीर तरह का डेंगू होने के चांस बढ़ जाते हैं। इसके बाद अगर आप गर्भवती महिला है और बच्चों में सबसे ज़्यादा गंभीर रूप के डेंगू देखने को मिलता है, क्योंकि यहाँ पर प्रेगनेंसी वाली जो लेडी होती है और बच्चों में यहाँ पर गंभीर तरह के डेंगू होने के खतरा बढ़ जाता है और इसमें उसकी डेथ भी हो सकती है। अब हम बात करते हैं कि डेंगू को होने डेंगू को हम कैसे जांच कर सकते हैं, उसके निदान क्या क्या कैसे हम कर सकते हैं। तो डेंगू को निदान करने या फिर diagnosis करने के लिए हमें दो तरह के टेस्ट करवाने होते हैं। एक होता है N S one antigen test और दूसरा होता है आई जी एम और आई जी जी एंटीबॉडी टेस्ट होता है।
तो ये दो तरह के हमारे डेंगू के अंदर टेस्ट करवाए जाते हैं। ये जो एन एस वन एंटीजन होता है वो पहले सात दिनों के अंदर करवाया जाता है, क्योंकि इसमें क्या होता है कि जब भी हमारे शरीर के अंदर जो डेंगू का वायरस होता है वो यहाँ पर अंदर होता है, तो इसकी वजह से हमारी बॉडी जो होती है वो यहाँ पर एन एस वन एंटीजन में यहाँ पर हमारी बॉडी के अंदर होता है। लेकिन सात से सात दिनों के बाद हमें क्या होता है, यहाँ पर हमारे शरीर की एंटीबॉडी बनाना शुरू कर देती है। तो इसके बाद सात से आठ दिनों के बाद हमें आई जी जी और आई जी एम जो एंटीबॉडीज़ होती है वो यहाँ पर हमें करवानी चाहिए, क्योंकि हमारी बॉडी जो होती है वो वायरस को लड़ने के लिए हमारी एंटीबॉडीज़ बनाती है। तो अगर सात दिन के अंदर आप दिखाते हैं तो आपको एन एस वन एंटीजन करवाना चाहिए, और अगर सात दिन के बाद अगर आप बताना दिखाना चाहते हैं तो आपको आई जी एम या फिर आई जी जी एंटीबॉडी टेस्ट करवाना चाहिए। तो रेगुलरली डॉक्टर जो होते हैं वो दोनों टेस्ट करवाते हैं और दोनों में से यहाँ पर डेंगू को यहाँ पर निदान करते हैं या फिर diagnosis करते हैं। बात करते हैं कि डेंगू के घरेलू उपचार क्या-क्या हो सकते हैं और इसकी वजह से हम कैसे डेंगू को घर पर ही इलाज कर सकते हैं, इसके बारे में बात करते हैं। तो डेंगू में सबसे ज़्यादा जो लक्षण देखने को मिलते हैं वो होते हैं हमारे प्लेटलेट की कमी की वजह से हमें सबसे ज़्यादा लक्षण देखने को मिलते हैं, क्योंकि डेंगू के अंदर यहाँ पर हमारा platelet काउंट बहुत ही कम हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने कुछ ऐसे जो इलाज होते हैं वो आपको दिखाए हैं जो कि हमारे शरीर के अंदर नेचुरली हमारे प्लेटलेट बढ़ाने का काम करता है। तो सबसे ज़्यादा ऐसे कौन-कौन से जो पदार्थ होते हैं जो कि हमारे शरीर के अंदर नेचुरली प्लेटलेट बढ़ाता है। सबसे पहला होता है गिलोय, इसके बाद आता है पपीते की पत्तियाँ। यहाँ पर हम कोई भी डॉक्टर आपको अगर डेंगू हुआ है तो कोई भी डॉक्टर आपको सबसे पहले यही सलाह देगा कि आपके पपीता के जो पान होते हैं उसका रस आपको पीना है। तो ये जो पपीते की पत्तियाँ होती है उसका बहुत ही बड़ा हेल्प करता है हमारे प्लेटलेट को बढ़ाने के लिए। इसके बाद नारियल पानी भी हमारे प्लेटलेट को बढ़ाता है। कीवी जो फल होता है, ये जो इस तरीके से कीवी का जो फल होता है वो भी हमारे शरीर को, शरीर के अंदर प्लेटलेट की संख्या बढ़ाता है। तो उसको भी आपको डेंगू है तो अगर आपको उसे भी लेते हैं तो इसकी वजह से आपका प्लेटलेट काउंट में बढ़ोतरी आएगी। इसके साथ साथ तुलसी का गाढ़ा, जवारे का रस, अनार का जूस और बकरी का दूध भी हमें प्लेटलेट काउंट को बढ़ाने में हेल्प करता है। तो अगर आपको डेंगू हुआ है और आपका प्लेटलेट काउंट बहुत ही नीचे गिर रहा है तो आपको इस तरीके से ये जो, जो मैंने यहाँ पर दिखाया है वो उसमें से दो तीन तो आपको लेने ही है। सबसे ज़्यादा यहाँ पर पपीते की पत्तियाँ यहाँ पर काम करती है, तो आपको पपीते की जो पत्तियाँ होती है उसके रस को आपको सबसे ज़्यादा पीना है। तो इसकी वजह से बहुत ही अच्छे रिजल्ट आपको डेंगू के अंदर देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि डेंगू को कैसे रोका जाए। तो हमने आगे बात करी थी कि डेंगू को सबसे पहले होने की वजह होती है हमारे एडिस एजिप्टी मच्छर। तो यहाँ पर अगर हम मच्छर को ही ख़त्म कर देते हैं, मच्छर को ही उसको उत्पत्ति हम रख देते हैं, तो इसकी वजह से डेंगू होना अपने आप ही कम हो जाएगा। तो मच्छर को रोकने के लिए हम क्या-क्या कर सकते हैं, तो घर के अंदर और दोनों के बाहर जहाँ भी हमारे पानी यहाँ पर भरा रहता है उस पानी को हमें यहाँ पर निकाल करना है, उस पानी को निकाल देना है, क्योंकि पानी के अंदर यहाँ पर मच्छर होने के चांस बहुत ही बढ़िया यहाँ पर पाया जाता है। इसके साथ साथ अगर हम पालतू जानवर को पानी देते हैं, ज़्यादातर हम पालतू जान को जानवर को जब भी जिस भी बर्तन में हम पानी देते हैं तो उसको यहाँ पर प्रॉपर तरीके से साफ़ रखना है और उसको भरा का भरा नहीं रहने देना है, क्योंकि यहाँ पर जब भी जो स्थिर पानी होता है, जिसमें पानी जो होता है वो स्थिर होता है, उसमें जो एडिस इजिप्टी मच्छर होते हैं उसके यहाँ पर एग हो जाता है और इसकी वजह से यहाँ से एडिस इजिप्टी का यहाँ पर जन्म होता है। तो पानी को हमें किसी भी तरह से किसी भी हमारे घर के अंदर या फिर बाहर उस पानी का जो स्थिर पानी है जो हिला हिलता नहीं है, उस पानी को आप घर के या फिर घर से बाहर को निकाल करना चाहिए। इसके साथ साथ अगर पानी की टंकी है तो उसको पानी से टंकी को अच्छी तरह से साफ़ करना चाहिए। अगर आप कूलर का पानी है तो कूलर की पानी की जो टंकी होती है उसको हफ्ते में एक बार पेट्रोल या फिर मिट्टी का तेल डालना चाहिए, जिसकी वजह से क्या होता है कि ये जो टंकी होती है वो साफ़ हो जाती है। इसके साथ साथ फ्रिज के नीचे रखी हुई पानी की ट्रे को रोज़ाना खाली कर देनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर भी मच्छर होने यहाँ पर पलपने के चांस बढ़ जाते हैं। तो बेसिकली होता क्या है कि अगर हमें डेंगू को रोकना है तो हमें मच्छर वाली जहाँ पर भी मच्छर हो सकते हैं या फिर जहाँ पर भी हमें मच्छर ऐसे बनते हैं उस जगह को हमें ख़त्म कर देना चाहिए। तो इसकी वजह से मच्छर अपने आप ही ख़त्म हो जाएगा और डेंगू का ख़तरा बहुत ही कम हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने बात करी कि डेंगू क्या होता है, dengue ke lakshan के बारे में बात करी, डेंगू के कौन-कौन से हम टेस्ट करवा सकते हैं उसके बारे में हमने बात करी और साथ ही साथ हमने बात करी कि डेंगू को कैसे रोका जाए और उसके घरेलू उपचार क्या-क्या हो सकते हैं इसके बारे में बात करें। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको किसी भी तरह से हेल्पफुल रहा हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना और आगे ऐसे हेल्थ नॉलेज से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर करना। Thank you.